हम आपको दिखा रहे हैं अल्फा वन में यह सिंगल स्टोरी हाउस है जैसा कि आप जानते हैं अल्फा वन प्राइम लोकेशन है सारी जरूरत की चीज़ें यहां कहीं भी आना जाना है तो अल्फा वन मेट्रो इस्टेशन नजदिक है यहां से एजीली कंविंस मिल जाते हैं बहुत बड़िया बहुत ही बड़िया यह मकान की भी कंडिशन है यह देखिए यह देखिए कितना स्पेशियस हॉल है और जैसा कि आप देख पा रहूंगे पूजावी अभी ग्रैप्रवेश अभी हुआ है इसमें ठीक है जी थोड़ा सा आगे हम चलेंगे तो यह है आपका किचन एरिया इसमें कंप्लीटर है इससे आगे हम चलेंगे तो यह फर्स्ट बैट्रूम पर आ जाते हैं देखिए उपर इस्टोरेज दे रख रहा है इन्होंने इस्टोरेज है उपर और यह इसका अटेस्ट टॉयलेट अटेस्ट टॉयलेट है अभी क्लीनिंग वगएर इसकी होनी है गीजर भी इसमें अल्रेडी इंस्टॉल्ड है तो गीजर आपको अलग से नहीं लगाना इसके बाद हम चलते हैं इसमें हम चलते हैं तो सर इसमें देखिए इसमें भी बोटन वरक आपका कंप्लीट है इसमें है अब करेंगे अब करेंगे और जो भी काम इसमें बच रहा है वो भी हम करा के देंगे ऐसा कुछ नहीं है इधर हम चलेंगे तो यह हजी इसका ओपन स्पेस यह देखियो बहुत ओपन स्पेस है ऐसे वाशिंग एरिया आप इसको यूज़ कर सकते हैं ठीक है जे अलफा बन सी ब्लॉक की जो मार्केट है बिलकुल इसके नज़्दीक है ठीक है जे साफ सुत्रा मकान सबसे वड़ी बात है कि इंडिपेंडन्ट है तो ओनर का ऐसा कोई रेस्टिक्शन या कुछ नहीं है जो नॉर्मली किराइदा में पोजाता है तो ठीक हो जी इस वेचे लिए हम दे सकते हैं कोई फैमिली हो या वरकिंग बैचलर्स हो मारे बास तो उनके लिए ये हो सकता है ये जीना है हो जाने के लिए ठीक है जीना रादे रादे है